नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9 news और मैं हूं आपके साथ प्रांशी राठौर। झारखंड प्रदेश Congress कमेटी के जंबो टीम के सामने वही पुरानी चुनौतियां हैं। एक अध्यक्ष और 5 कार्यकारी अध्यक्ष के बन जाने के बाद प्रदेश में उपाध्यक्ष, महासचिव जैसे कई महत्वपूर्ण पद खाली हैं और इसके लिए नेताओं ने अभी से लॉबिंग करना शुरू कर दी है। हालांकि अभी पुनर्गठन के सवाल पर पार्टी में चुप्पी बनी हुई है। पार्टी फिलहाल प्रदेश अध्यक्ष और प्रवक्ताओं की टीम के सहारे ही काम चला रही है। वहीं आपको बता दें कि नए अध्यक्ष के आते ही पुरानी कमेटी भंग हो जाती है और इसका पुनर्गठन होता है, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। कुछ पद अभी भी खाली हैं, लेकिन उनकी भरपाई अभी भी पूरी नहीं हो पाई है। वहीं आपको बता दें कि चुनाव तक चुप्पी बरती जाएगी, कार्यक्रम को पूरा किया जाएगा। फिलहाल प्रदेश उपाध्यक्ष और महासचिव जैसे पदों के लिए पार्टी नए लोगों को जिम्मेदारी देती है अथवा चुनाव तक चुप्पी बनाए रखती है, यह वक्त ही बताएगा। प्रदेश Congress में लगभग एक दर्जन प्रवक्ता हैं और इन सभी का पद अभी बना ही रहेगा। पार्टी मुख्यालय से जारी निर्देश में समितियों ने पुनर्गठन को लेकर स्पष्ट आदेश नहीं देने के कारण नई टीम में इसमें छेड़छाड़ नहीं करने जा रही है। एक दर्जन प्रवक्ताओं में 4 पैनलिस्ट भी होंगे, लेकिन अभी Congress के पैनलिस्ट मीडिया डिबेट में भाग नहीं ले रहे हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि इन्हें भी कुछ अलग जिम्मेदारी दी जाएगी। वहीं आपको बता दें कि Congress की वर्तमान कमेटी में से 2 पद और भी खाली हैं। राज्य के 5 जोनल कोऑर्डिनेटरों में से एक केशव महतो कमलेश को कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है। इसके बाद जोनल कोऑर्डिनेटर के जगह दूसरे नाम पर विचार किया जाना है। इसी प्रकार मीडिया कमेटी के चेयरमैन राजेश ठाकुर भी कार्यकारी अध्यक्ष बन गए हैं, जिसके बाद इस पद के लिए नए चेहरे की तलाश की जा रही है। साथ ही आपको बता दें कि चुनाव के पूर्व सभी जिलों के कोर टीम के साथ नए अध्यक्ष बैठक कर सकते हैं। ये बैठक जिले में भी होगी और रांची में भी। कुछ जिलों को बुलाया जा सकता है। इसके बाद चुनावी तैयारियों का वास्तविक आकलन कर पार्टी केंद्र को रिपोर्ट करेगी। जिलों की बैठकें शीघ्र शुरू होने की बात भी कही जा रही है। फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी की तमाम खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9 news.